अब एक हब ओनाने अज एक फेझे पनाने और इसमें मैं लिया है अचया है और एक प्याज एक हरी मिर्च और इसको अच्छे से फेट अब आगा अब चेसे नत आकड़े कि wsz बिम करें प्रजा अब नबक में नम्मत बगध़े ऑसको तब से फेट हो arc और अब पहले हम गयास अन करेंगे तबागरम करेंगे इस पर और तबागरम अनिक पास में थोड़ा सा ओईल डालेंगे और ऑल डालके ना पहले पाओ को हलका सेक लेंगे और यह मैं यहां पर वेज में उनीज यूज कर रही हूं परकर फ्लेवर में और यह किसान का टोमेटो थोड़ा तेल डालेंगे और साथ में यह पर इसमें पाओ हलके साइट में रखके रखका थोड़ा ध्यान से सेकते घाएगा मतलब ज़दा प्रेशर मर देज़ए कि तवा पल्टे और ऑइल गिर सके बस आसेाट ज़़ा हाथ से साइड में रखके हलका सेक लेना पाव माने थोड़ा क्रिस्पी हो जाएंगे भी स्वाफ्ट है रची हो जाएंगे अब आप मेरे पास चार पाव है तो हमें चार बार बनाएंगे एक साइट से जब अच्छे से पक जाएगा अगर आपको कच्छा खाना पसंद है हाफ फ्राई तो आप इसी की उपर पाउर अग सकते हैं जिसनको हाफ फ्राई नहीं पसंद है वो इसको दूसरी तरह पलेट कर भी सेख लें कि मैंसर से कट इसलिए लगा रही हूं ताकि थोड़ा फोल्ड हो जा पाउर थोड़ा छोटा है और यह थोड़ा बड़ा हो गया तो बाहर निकलेगा इसके लिए मैंसर कट करके फोल्ड करके उसमें चिपका दीना अभी इसके ओपर पाउर रखके अंडे को पलड़ देंगे अब इसके ओपर हम लगाएंगे मियूनीज को नाइस की मदद से यार इस्पून की मदद से जैसा जो आपके पास अवेलेबल हो आप इसको सेपरेट मेला पैला दीजिए अच्छे से और इसमें डालेंगे तोमाटो केचप अब यह दुनों तरफ अलट पलट कर सेखने का है तो एक साइड हो गया है दूसरा पलट कर इसको सेख देंगे अच्छे से इसी तरह हम चारू बना लेंगे बहुत आसान है और बहुत जल्दी बन जाता है और आप लोगों को खाने में भी बहुत अच्छा लगेगा एक बार जरूर टाई कीजिएगा जरी फटा फट बना लेते हैं बाकी के भी यह हमारे बन गया है अभी मलग रखे वए तर फंडे हो गया तो मैं इसको दूबारा से गरम कर लेती हूं तो और अच्छे से क्रिस्पी हो जाएंगी यह हमारे रेडी हो गया है एक पाउड गर्म गर्म क्रिस्पी एंटेस्टी एक बर आप लोग ज़रूर ट्राइब करें और हमें बताएं क्या आप लोगा कैसा बना है करें का मैंने यह एक बर्गर बना लिया है कि अल्रियों बन गया है और खार्यों कि यकिन मानों बहुत टेस्टी है थोड़ा नहीं बहुत ज्यादा टेस्टी है तो आप लोग में ट्राइब करें कि वेलते हैं बाद में